दोस्तो South America और Amazon River में बाय जाने वाली electric eel दुनिया के सबसे घातक और जानलेवा शिकारियों में से एक है क्योंकि ये मशली अपने शिकार को 600 volts का बिजली का जटका दे के उसे paralyze करती है और फिर उसे जिन्दा ही खा जाती है एक electric eel की बाड़ी में लगभग 6000 electrocyte नाम के cell होते हैं जिसमें हर cell के पास 0.08 volts जितना current पैदा करने की शमता होती है इन eels की पानी में देखने की शमता बहुत कमजोर होती है और ये अपना शिकार ढूढ़ने के लिए अपने आसपास electromagnetic field generate कर लेती है और जब कोई जीव इसकी range में आता है तो eel को पता चल जाता है और ये उन्हें बिजली के जटके देना शुरू कर देती है शिकार ढूढ़ने के साथ ही eel इस जोड़ता शॉक का इस्तमाल दूसरे शिकारी जानवरों से खुद को बचाने के लिए करती है जब ये eel अपने सर को अपनी फूश के पास ले जाती है तब इनके शॉक्स दोग उने पावरफुल हो जाते हैं जिससे ये बड़े जानवरों को भी पैरलाइस कर देती है हाला कि eels का शॉक इंसानों की जान नहीं ले सकता क्योंकि ये सिर्फ कुछे मिली सेकंड्स तक शॉक दे सकती है मगर ये आपको दिलखा दौरा ज़रूर दे सकती है eels को खुद ये शॉक क्यों नहीं लगता ये आज भी वज्ञानिकों के लिए देहस से है मगर कुछ studies ये कहती है कि electric yields की body में कोई खास तरह का protein होता है जिससे ये शॉक बरदाश कर लेती है